नमस्कार दोस्तों जय माता दी धनवंतरी की पूजा की जाती है जो समुंद्र मन्थन के दोरान अम्रित कलर्ष लेकर प्रकट हुए थे इस दिन इसकी पूजा करने से धन संबंदी सारी समस्याइं दूर हो जाती है धन तेरस को और भी खास बनाने के लिए आज मैं आपके लिए कुछ ऐसी ही चीजे लेकर आई हूँ जो आपकी धन से जुड़ी सारी समस्याओं को दूर करके आपके घर में सुख और शान्ती का वास होगा जिसमें पहली चीज आपको शामिल करनी है वो है धन तेरस के दिन पांच गुमती चक्रुपर केसर और चंदन से शिरी हिरी शिरी लिख कर लक्षमी पूजन में उन्हें शामिल करें उनके समक्ष लक्ष्मी मंत्रों का यथा शक्ती अधिक संख्या में जाब करें तरपश्चात उन्हें धन के साथ रखें वर्ष पर अब धन की कमी नहीं होगी ऐसा जोतिश शास्र में कहा जाता है दूसरी इंपोर्टन चीज़ जो आपको फॉलो करनी है धन तेरस की रात्री में लक्षमी बीजो से अभी मंत्रित 21 अक्षरत चावल को लाल पोटली में बांद कर उसका लक्षमी कुबेर के साथ पूजुन करके उसे धन के साथ रखें आर्थिक सम्रुधी का मार्ग प्रशस्त होगा धन तेरस से भाई दूश तक नित्ते रात्री में 11 पीली कोडियां लाल वस्रुपर रखकर शिरी सूतक का पाट करें ततपश्रात धन के साथ रखें लाप जरूर होगा धन तेरस पर शाम ढ़नने के बाद तेरा दीपक चला दें और उनके पास तेरा कोडियां भी रख दें फिर आधी रात होने के बाद कोडियों को घर के किसी कोने में गार दें ध्यान रहे कि ऐसा करते वक्त आपको कोई देखे ना, इससे आपको अचानक से धन की प्राप्ति होगी अगर आपके पास पैसा नहीं ठिकता है और हमेशा धन की कमी रहती है तो आप धन 13 से दिवाली के दिन तक हर रोज माता लक्षमी को लौंग का एक जोड़ा यानि दो लौंग जरूर चड़ाएं ध्यान रहे कि लौंग तूटी ना हो साबित हो ऐसा करने से आपको धन की प्राप्ति होगी और धन से समंदी सारी समझ से आएं दूर हो जाएंगी किसी भी कारे में सफलता प्राप्त करने के लिए धन तीरस के दिन आप उस पेड़ की टहनी तोड़ कर लाएं जुस पर चुमकादर बैठता हो इसके बाद उस टहनी को घर के ट्राइंग रूम में रख दें ऐसा करने से समाज में संबान मिलेगा और धन की प्राप्ति होग धन्यवाद